हेलो दोस्तों, आप सभी से बात करेंगे यहाँ पर Rail Vikas Nigam के बारे में, जिसके दोस्तों आज क्वार्टर थ्री के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं और रिजल्ट का इम्पैक्ट दोस्तों स्टॉक प्राइस पर कितना बढ़िया देखने को मिलेगा वो यहाँ पर हम अंडरस्टैंडिंग करेंगे। और Rail Vikas Nigam का दोस्तों अगला परफॉर्मेंस कैसे रहेगा वो भी यहाँ पर हमें पता चलेगा, क्योंकि देखिए जितने अच्छे दोस्तों कंपनी के रिजल्ट आते हैं उतना ही अच्छा आने वाले समय में दोस्तों कंपनी और भी इम्प्रूवमेंट कर कर आगे यहाँ पर शेयर प्राइस में भी इम्प्रूवमेंट दिखा देती है और कंपनी दोस्तों बिजनेस में भी। तो प्रॉपर तरीके से देखना, जो शेयर दोस्तों अभी फिलहाल आप सभी को थर्टी फोर रुपीज़ पर अवेलेबल है उसमें आप बढ़िया wealth Creation कर पाएंगे। प्रॉपर तरीके से देखना दोस्तों, ये शेयर जो चल गया तो आपकी किस्मत बदल देगा। क्यों? क्योंकि देखिए एक तो इसकी क्वांटिटी दोस्तों यहाँ पर अच्छी आप ले सकते हैं और कम प्राइस पर मिल रहा है, इंटरेस्टिंग वैल्यू से काफ़ी अच्छे वैल्यूएशन पर अभी ये स्टॉक मिल रहा है। मैं आपको अभी और भी कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा दोस्तों जो देखकर आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा Rail Vikas Nigam के बारे में और यहाँ पर आपका भरोसा भी। पहले यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कंपनी के रिजल्ट के बारे में। कंपनी के रिजल्ट दोस्तों काफ़ी अच्छे ही है, बिल्कुल यहाँ पर हम जैसे देखें तो हमें पता चलेगा। अब यहाँ पर ये सभी फिगर्स इन करोड़ में है। यहाँ पर हम दोस्तों कंपनी के क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर जो रिजल्ट है उसको अंडरस्टैंडिंग करते हैं। कंपनी का इनकम दोस्तों किस तरीके से रहा, revenue for operation and other income जुड़कर दोस्तों कंपनी का टोटल इनकम बनता यहाँ पर आपको दोस्तों देखने को मिलेगा। पिछले साल कंपनी ने यहाँ पर आपको नजर आएगा 3864 का यहाँ पर करोड़ों में दोस्तों जो इनकम कमाया था टोटल, यहाँ पर बढ़कर 5123 करोड़ हो चुका है दोस्तों। तो कंपनी ईयर बेसिस पर अपने रेवेन्यू में काफ़ी तेजी दिखा रही है। And quarter on quarter basis पर बात करें तो देखिए पिछले क्वार्टर में सितंबर महीने के कंपनी ने 4081 करोड़ कमाया था टोटल इनकम, वो बढ़कर 5123 करोड़ हो चुका है। तो कंपनी दोस्तों यहाँ पर भी धमाका कर रही दोस्तों। आपको कहूँगा कि ऐसे जो लाजवाब रिजल्ट होते हैं हमें ऐसे कम कंपनियों में देखने को मिलते हैं दोस्तों, क्योंकि देखिए एक तो छोटा प्राइस और ऊपर से कंपनी के बिजनेस में भी दम। यहाँ पर हम जैसे कंपनी के एक्सपेंसेस की बात करें वो भी दोस्तों हमें यहाँ पर नजर आ रहे हैं कि अच्छी तरीके से इंप्रूव हो रहे हैं। कंपनी पिछले साल 3500 करोड़ का राउंड फिगरली खर्चा करती थी, वो यहाँ पर 4700 करोड़ का हो चुका है राउंड फिगरली, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और ये देख लीजिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी सेम सिचुएशन। तो कंपनी अपने बिजनेस में खर्चा कर रही है और उसका बेनिफिट दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट लेवल पर जाकर कंपनी प्रोवाइड करेगी निवेशक को। अब कंपनी के जैसे बात करें नेट प्रॉफिट के बारे में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी पिछले साल दोस्तों यहाँ पर 280 करोड़ रुपए कमाती थी, वो बढ़कर देखिए 281 करोड़ हो चुके हैं। और यहाँ पर दोस्तों कंपनी पिछले क्वार्टर में बोल तो क्वार्टर सेकंड में 222 करोड़ कमाती थी, वो बढ़कर देखिए 281 करोड़ हो चुके हैं। तो कंपनी ने बहुत ही अच्छा दोस्तों बिजनेस कर कर दिखाया क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर और ईयरली बेसिस पर अल्सो इंप्रूवमेंट जरूर प्रेजेंट की है। ऐसा नहीं किया कि पूरा डाउन ट्रेंड है बोलकर, काफ़ी अच्छा यहाँ पर अपना बिजनेस दिखाकर कंपनी यहाँ पर प्रेजेंट कर रही है दोस्तों कि इसके प्रॉफिट में दम है बोलकर। और इसका ईपीएस अर्निंग पर शेयर दोस्तों आप देख सकते हैं किस तरीके से है। तो कंपनी हमें डेफिनेटली नजर आ रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर काफ़ी तेज़ी से इंप्रूवमेंट कर रही है। बट आपको बता दो जैसे ईयरली बेसिस पर बात करें तो सेम बोलते हैं यहाँ पर हम कह सकते हैं एक पैटर्न में दोस्तों कंपनी का रिजल्ट प्रेजेंट हो रहा है। ये तो बात हो गई अभी कंपनी के रिजल्ट के बारे में दोस्तों। हम नेक्स्ट लेवल पर बात करेंगे अभी कंपनी के डिटेल के बारे में। यहाँ पर दोस्तों जैसे स्टॉक प्राइस के बारे में आप देखें, रेल विकास निगम का शेयर अभी चौंतीस रुपये पर आपको मिल रहा है। और एक अच्छी बात आपको कहूँगा कि कंपनी बहुत ही ज़बरदस्त है दोस्तों। पिछले यहाँ पर आप देख सकते हैं 2019 में उन्नीस रुपये पर ही लिस्ट हुई थी और यहाँ पर देखिए अभी फिलहाल कहाँ पर है। तो कंपनी आप कहूँगा आने वाले समय में ग्रोथ जरूर करके दिखाएगी। इसमें एक दोस्तों क्वेश्चन मार्क अभी फिलहाल अवेलेबल है, इसलिए इस कंपनी में इंप्रूवमेंट नहीं हो रही है। और वो चीज़ मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा जिससे आपके माइंड में दोस्तों पूरी क्लैरिटी आएगी। क्योंकि देखिए इसमें रिटर्न दोस्तों मिलेगा ज़रूर, बट गवर्नमेंट के डिसीजन का इंतजार हो रहा है। क्योंकि देखिए प्रमोटर के पास अभी दोस्तों 78% का स्टेक है। यहाँ पर इसमें से दोस्तों आपको कहूँगा करीब 75% का स्टेक जब यहाँ पर प्रमोटर के पास आ जाएगा तब ये स्टॉक आपको यहाँ पर रॉकेट की तरह भागते हुए नजर आएगा और तब किसी को मिलेगा नहीं दोस्तों। यहाँ पर 101% कहूँगा ये तीन डिजिट में दिखने वाला शेयर साबित होगा। बस आप यहाँ पर अभी धीरे धीरे दोस्तों इसमें क्वांटिटी बढ़ाने की कोशिश करना। जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, समझ रहे हैं, उनको पता चलेगा। ऑफर फॉर सेल आएगा दोस्तों, इसलिए यहाँ पर इंतजार हो रहा है। कब आएगा वो आने दो, बट हमें यहाँ पर क्या करना है, पहले से पोजीशन बनानी चाहिए क्योंकि हमें पता है दोस्तों इसमें वैल्यू है बोलकर। आप देख सकते हैं चौदह लाख पंद्रह हज़ार क्वांटिटी यहाँ पर रेल विकास निगम में दोस्तों खरीदी गई है और इस स्टॉक में कोई भी दोस्तों कमी नहीं है। यहाँ पर इसके आप रिजल्ट भी देखेंगे ना तो आपको पता चलेगा। देख लीजिए कंपनी के रिजल्ट पिछले क्वार्टर के सितंबर दिसंबर सेम सिचुएशन दोस्तों अभी के फिलहाल के भी आपको देखने को मिलेंगे। तो कंपनी ऑल अराउंड बहुत ही बढ़िया चीज़ें प्रेजेंट करती है। और रेल विकास निगम के रिजल्ट में दोस्तों अभी कैसे परफॉर्मेंस रहा कंपनी का, तो rail Vikas Nigam consolidated net profit raise 4.27% December 2021 quarter. तो यहाँ पर आप एक बात समझ गए होंगे दोस्तों, कंपनी ने प्रॉफिट अच्छा किया, सेल्स भी अच्छी करी है और रेवेन्यू वगैरह भी मेंटेन रखे हैं। तो आप इसमें कंटिन्यू कर सकते हैं, नो डाउट कि कोई खराबी है कंपनी के रिजल्ट में, अच्छे हैं। और आपको कहूँगा इसमें अपने बने रहने की कोशिश ज़रूर करनी चाहिए। मैं आपको बार बार इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों क्योंकि वैल्यूएशन सबसे अच्छी बात आपको कहूँगा, वैल्यूएशन जो है दोस्तों बहुत बढ़िया है और ऐसे वैल्यूएशन वाले स्टॉक आपको बार बार नहीं मिलेंगे। तो थैंक यू सो मच दोस्तों, आपने यहाँ पर वीडियो को अंडरस्टैंडिंग किया हो तो।